कि ये मेतर मैं आपको मेरे कंप्रेटर में करके दिखाड़ा हूं यह आप अपना स्मार्ट फोन में भी कर सकते हैं सबसे पहले आपको इस वीडियो का डेस्किप्शन में जाना है डेस्किप्शन में आपको सबसे उपर दो लिंक दिखेगा जिसको मैं level बेल लॉट कर दूंगा। फैस्ट लिंक पेज़ेस को क्रॉप करने के लिए यूज करना है। फैस्ट लिंक में क्लिक करते ही यह वेपसाइट ओपन होजाएगा यहां पर आपको लोकल डिवास में क्लिक करना है देन आपको PDF फाइल सिलेक्ट कर लेना है अगर आप फोन में यूज कर रहे हो तो आपको फोन में भी सिलेक्ट कर लेना है ऐसे एंड इसको ओपन कर देना है यहां पर आपका PDF लोड हो जाएगा 36 pages है इसलिए थोड़ा सा time ले रहा है यहां पर आप देख सकते हो दो options है entire document and individual page मतलब अगर आप entire document select करके रखते हो तो आप जो भी crop करोगे मतलब समझ लो कि मैं ऐसे crop करता हूं तो यह जो portion है मैं जो crop किया तो यह portion हर एक pages में apply होगा ठीक है अब देख सकते हो कि इतना से apply बाहर चले जा रहा है अपका PDF में हर एक page में margin होता है ऐसे ठीक है तो आप चाहते हो कि margin के अंदर वाला जो content है अब उसको लेना चाहते हो तो आप ऐसे margin को अगर mark out कर देते हो तो आपका हर एक page सेफ रहेगा मतलब जो content होगा वो सेफ रहेगा and पूरा document crop हो जाएगा अगर आप चाहते हो कि individual page आपको crop करना है तब individual page में select करना है आपको and then इसको ऐसे crop कर देना है right में click कर देना है इसमें आप देख सकते हो कि यह page हाफ ही है तब को इसको crop करने के लिए आप बस इसको select कर दो and इस तब आप देख सकते हो कि यह crop हो चुका है तो ऐसे आप हर एक page को कर सकते हो तो मैं अभी इसको download करके दिखा देता हूं कि यह हुआ की नहीं तब देख सकते हो कि यह crop हो गया and यह original page का size था and यह दूना page crop हो गया अभी हम आते है rotate में ठीक है यहाँ पर आपको file select कर लेना है जिसको आप rotate करना जाते हो मैं इसको select कर देता हूं and अभी आप देख सकते हो कि हर एक page यहाँ पर load हो रहा है 36 pages है जो कि load हो गया अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि हर एक page को अगर आप rotate करना चाहते हो एक साथ तो आप यहाँ पर left में click करो तो यह left rotate हो जाएगा फिर से करो 180 degree हो जाएगा ऐसे आप हर एक page को एक साथ कर सकते हो लेगन अगर आप individual करना चाहते हो वह भी आप कर सकते हो जासे लास्ट पहला page है सुमझ मैं इसको चाहता हूं कि डिलीट हो जाए तो इसको मैं डिलीट कर दिया ठीक है आप ऐसे डिलीट कर सकते हो और यहाँ पर add mode क्लिक करके choose file में select करके एक नया page यहाँ पर जोड भी सकते हो अब इसको मैं सेब करके दिखा देता हूं अभी आपको डाउनलोड में क्लिक करना है और मेरे डाउनलोड हो गया इसको मैं उपन करके दिखा देता हूं जचकर देख सकते हो कि फास्ट पेज राइट में सेकंड पेज लेफ्ट एंड थर्ट पेज 180 डिग्री रोटेट हो चुका है अगर अगरे वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जोड़ करके डगना ताकि जब यह से इंटरेस्टिंग एंड यूसफुल वीडियो में चैनल पर अपलोड करो आपको एक नोटिफिकेशन मिले